जय हिंद दोस्तों, Rakshit khanna के इस चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको एक रैंक की pension बताऊंगा और ये pension Orop 1 की, Orop 2 की और Orop 3 की है। आप समझ जाएंगे कि इस रैंक को कितना नुकसान हो रहा है pension पे। दोस्तों रैंक है हवलदार, 24 साल सर्विस, वाई ग्रुप की। Orop 1 के अकॉर्डिंग अगर हम pension देखें, यानी मैंने इसमें दो pension ली है, एक 2006 से पहले जो आए हैं ये हवलदार और एक जो 2006 के बाद जो आए हैं। Orop 1 के अकॉर्डिंग अगर हम देखें, जो 2006 से पहले आए हैं उनकी बेसिक pension है 20,067 और वही पोस्ट 2006 यानी 2006 के बाद जो आए हैं हवलदार उनकी बेसिक pension है 24,233। दोस्तों ये 24,233 किस रैंक की pension है? ये है नायब सूबेदार रैंक की pension, यानी एक हवलदार जिन्हें नायब सूबेदार की pension मिल गई, उन्हें ACP MACP मिल गई 2006 के बाद। तो 2006 से पहले आए हवलदार को कितना नुकसान हुआ? ये हुआ 4166 का। ऐसी Orop 2 में देखें, प्री 2006 के हवलदार यानी 2006 से पहले जो आए हैं उनकी बेसिक pension की बात करें तो है 22,257, 22,257 और वही जो 2006 के बाद आ रहे हैं हवलदार उनकी है 24,825, यानी एक नायब सूबेदार की pension उन्हें मिल रही है। ऐसी दोस्तों कितने का लॉस हुआ यहां पे? ये हो रहा है 2568, यानी 2568 रुपए का एक हवलदार को नुकसान हो रहा है। अब दोस्तों Orop 3 में जो मैंने कैलकुलेशन करी है वो मैंने अप्रॉक्स करी है, एक अनुमानित करी है कितनी आपकी बढ़ सकती है Orop 3 में, अप्रॉक्स है ये अनुमानित। 2006 से पहले जो आए हैं, यानी अगर हम 2006 से पहले जो आए हैं हवलदार, अगर उनकी हम बेसिक pension देखें जब आगे Orop 3 आएगी तो कितनी बढ़ सकती है? ये है 23,958, यानी 22,257 से बढ़कर Orop 3 में हो सकती है 23,958, 23,958। दोस्तों यहां पे 23,000 के आसपास मैंने बताई है, ये 24,000 भी जा सकती है Orop 3 में। अब पोस्ट 2006 यानी 2006 के बाद जो आए हैं हवलदार उनको कितना नुकसान होगा आगे अगर Orop 3 आती है, तो दोस्तों उनको मिलेगी 25,700। तो कितने का लॉस होगा आगे? 1,742 का। इससे ऊपर भी बढ़ सकता है लॉस, ये अप्रॉक्स मैंने माना है।
दोस्तों नायब सूबेदार की pension देखें अगर हम Orop 3 में तो कितनी हो सकती है। Orop 2 में तो 24,825 है, Orop 3 में अगर हम देखें तो 25,700 या फिर 25,800 या मामूली सा 26,000, इसी के आसपास इनकी pension हो सकती है, क्योंकि JCOs rank को यहां पे फायदा नहीं है Orop 3 में, जिस तरीके से Orop 2 में फायदा नहीं मिला। कुछ बढ़ सकती है pension, लेकिन वो भी मिनिमम 2000, 2500, 3000 इतनी नहीं बढ़ेगी, बहुत ही मामूली सा अंतर, 600, 500 रुपए, 700 रुपए, 800, 900, इसी के आसपास इनकी pension रह सकती है Orop 3 में। दोस्तों अब एक हवलदार की pension अगर हम देखें Orop 3 में तो इनकी बेसिक पे के हिसाब से, इनकी अगर हम बेसिक पे माने तो 40,400 से ऊपर है, 41,600, 42,600 या 43,000, इसके अनुसार हम pension निकाल सकते हैं Orop 3 में। तो मैंने बताया यहां पे 23,000 या 24,000 के आसपास, पहले 22,257, अब होगी 23,958 या फिर 24,000 के आसपास, इतनी एक हवलदार की pension हो सकती है। तो दोस्तों इस तरीके से जो 2006 से पहले आए हैं उनको वाकई में बहुत बड़ा नुकसान है pension पे, क्योंकि 2006 के बाद जो आए हैं जिन्हें ACP MACP मिल गई उनको तो अगले रैंक की pension मिल गई, उनको तो फायदा हो गया pension पे। तो इस वजह से 2006 से पहले जो आए हैं उनके लिए भी ACP MACP लागू करें, ताकि Orop 3 में जो नुकसान होने वाला है उससे बचा जा सके। इससे पहले Orop 1 में, Orop 2 में जो नुकसान हुआ है उसकी भरपाई हो सके। तो दोस्तों ये मैंने आगे के लिए सतर्क कर दिया है, आगे के लिए जब Orop 3 आएगी। तो दोस्तों ये चीजें मैंने आपको समझाई, इसके रिगार्डिंग आप क्या समझते हैं आप नीचे मुझे कमेंट कर सकते हैं। वीडियो आपको अच्छा लगता है वीडियो को लाइक करें और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you so much.